यह पीनोर रेक्षण इसको का डाता है क्या पीनोर रेक्षण आप इस अब से आरे जौँन में हमारे पास जो है से कंड्रील कोर्श अब अब यह यहां पर जो है जनल लिख रही हूं किस तरह से देख लो यह हमार पास अलकोहल का ओएच पहला मिथाईल जो सिंपरियल काईल दूसरा अलकाईल और यह हाइडोजन ठीक है यह क्या है मार पास यहां पर सकेंब्री अलकोहल है इसने क्या करना है कि टॉन के साथ रेक्शन किया क्वार्ड ओर यहां पर हमार पास CH3 की टॉन मौझूद है यहां पर भी हमार पास जो है कि टॉन मिथाईल ग्रॉप मौझूद है ठीक है यह कि टॉन बन गई इसने क्या करना है अलुमिनियम टर्श्री बियूट ऑक्साइड की प्रेसंस में जो है रियक्शन करना है और हमार पास क्या बनेगी, किटोलो बनेगी, यह हमार पास general reaction है, कि इस का opinion reaction का है, कि general मैंने आपको यहां पर view दे दी है, यह हमार पास यहां पर क्या है secondary alcohol, two degree alcohol है हमार पास यहां पर, और इसने किस के साथ reaction किया किटोलो के साथ in the presence of aluminum तो ठीक है अब यहां पर इसका जो है मेकानिजम स्ट्रेडी करना है अब इसका मेकानिजम देख लें मेकानिजम ठीक है यह मैंने यहां पर लिगा दिया है यहां पर अलकोहल यह इसका अलकायल ग्रूप और यह हमार पास सकेंडरी अलकोहल की हाईटोचर ठीक है अब यहां पर हमार पास हैं अलुमीनियम टर्शीब्यूट अकसाइड अलुमीनियम है ओ तो यहाँ पर मैंने टू लिखा है क्यों अब इसका एक और यूनिट मैं नीचे लिख रही है ओ भी यू थी थे ना तो मैंने थ्री में से टू इदा लिख दिया और एक इदा नीचे लिख दिया ठीक है इस तरह से अब यहाँ पर क्या होगा उक्सिजन के पास अपने लॉन पेर्स मौझूद होते हैं ठीक है यह लॉन पेर उक्सिजन का यहाँ पर मौझूद है इसने क्या करना है इस अलूमीनियम पर आके अटेक करना है और इस अलूमीनियम के साथ यहाँ पर बॉन्ड बना लेना है ठीक ह aluminium के साथ bond बनाएगी कौन oxygen क्योंकि oxygen का lone pair यहां से इस aluminium पर आके attack करेगा जब यह यहां पर आके attack करेगा at the same time यह वाला OBU यहां से निकल जाएगा तो हमारे पास क्या product बनेगा कुछ इस तरह से हमारे पास product बनेगा यह हमारे पास R1 R2 यह वाली hydrogen as it is आ गई oxygen oxygen की यह hydrogen मैं उपर लिख रही हूँ और इस oxygen ने bond बना लिया aluminium के साथ तो वो कैसे लिखना है O oxygen के साथ bond बना लिया aluminium ने ठीक है अब यहां पर क्या आ गया OBU hold twice ठीक है तो यह इस तरह से हमारे पास यहां पर rearrange हो जाएगा hold twice है यहां पर दो हमारे पास यहां पर जो है groups रह जाएंगे ठीक है उसके बाद next क्या होगा अब यहां पर देखे oxygen की उपर charge positive आ गया क्यों positive आया क्योंकि उसका loan pair यहां पर use हुआ है bond बनाने के लिए ठीक है अब जब हमारे पास यहां पर oxygen की उपर positive charge आया है इस positive charge को खतम करने के लिए हम क्या करें गे इस positive charge को खतम करने के लिए हम यहां पर यह करेंगे कि हमारे पास यह जो bond मुझूद है यहां से टूटेगा hydrogen वाला bond oxygen hydrogen का bond और यहां पर shift हो जाएगा ठीक है तो oxygen का positive charge वो खतम हो जाएगा ठीक है तो हम यहाँ पर next किस तरह से step लिखेंगे वह मैं यहाँ से race कर रही हूँ ठीक है तो हमारे पास next क्या होगा oxygen का positive charge खतम हो गया तो फिर हम किस तरह से लिखेंगे नीचे अला portion लिखें पहले यह हमारे पास r1 r2 और यह hydrogen oxygen का positive charge खतम हो गया और यह मैंने यहाँ पर aluminium you hold twice यहाँ पर लिखते हैं ठीक है सिर्फ यहाँ पर हमने क्या किया है हमने positive charge को खतम किया अब यहाँ पर आजेगी ketone ketone की साथ reaction करना धना तो हमारे पास यहाँ पर आ गई ketone double bond O यह हमारे पास यहाँ पर CH3 यहाँ पर CH3 ठीक है अब यहाँ पर क्या होगा यह वाला जो हमारे पास oxygen जो single bond aluminium के साथ बना रहा है यहाँ से यहाँ पर shift होगा ठीक है अच्छा जी यहाँ पर एक और चीज़ होगी यहाँ से यह वाला जो bond है C double bond होगा ketone का यहाँ से यहाँ पर shift होगा oxygen की उपर charge negative आजएगा यह negative charge जब यह वाला bond यहाँ पर shift होगा तो aluminium के पास electron की deficiency होगी तो aluminium पर जाकर यह attack करेगा ठीक है at the same time जब यह काम हो रहा होगा तो यह वाला जो proton है यहाँ से जाके इस position पर attach हो जाएगा किसकी ketone की ठीक है अब देखने हैं यहाँ यहाँ पर shift होगा ठीक है ना double bond होगा ठीक है जब यह वाला bond यहाँ पर shift होगा oxygen और aluminium का bond टूट गया aluminium के पास again deficiency आगी positive charge उसकी उपर आज बना लेगी ठीक है ना the same time यह वाला जो proton यहाँ पर मुझूद है hydrogen मुझूद है उसने इस carbon के साथ इस इलेक्ट्रोफिली carbon इसके पास जब electron की deficiency होगी क्योंकि इसका bond shift हो गया उपर तो इसने क्या करना है इस हरो hydrogen के साथ यहाँ पर bond बना लेना तो हमारे पास product में क्या बन bond O यह किटॉन बन गई प्लस हमारे पास यहाँ पर क्या बनेगा प्लस हमारे पास यहाँ पर जो है यह किटॉन का methyl ग्रूप यह hydrogen जो के यह वाली hydrogen यहाँ पर आके टैच होगी और यह दूसरा methyl ग्रूप यह CH3 उपर single bond O aluminium O BU whole twice ठीक है तो यह हमारे पास यहाँ पर product बन गया CH3 ठीक है अब इसके बाद यह जो हमारे पास यहाँ पर product बना है यह वाला जो product बना है इसकी again हम यहाँ पर hydrolysis करवा सकते हैं ठीक है water के साथ जब हम इसका मजीद reaction करवाएंगे तो again हमारे पास secondary alcohol की formation हो जाएगी ठीक है अब वो किस तरह से होगी कि यहाँ से हमारे पास य यह वाला unit निकल जाएगा और यहाँ पर आकि proton अटाच हो जाएगा और मारे पास क्या बन जाएगा secondary alcohol बन जाएगा ठीक है तो यह मैं यहाँ से रिमूफ कर रही हूं और अगें हम यहाँ पर देखते हैं अगें हम मैंने इसकी hydrolysis करवानी है तो मारे पास क्या बन जाएग CH3H CH3O और यह H यह में रपास क्या बन गया secondary alcohol बन गया अगें हमार पास यहाँ तक ही final product है ketone यह हमार पास यहाँ पर बन गई अब मैंने यहाँ पर यह जो हमार पास by product बना है इसकी मजीद hydrolysis करवा कि हम यहाँ पर secondary alcohol दुबारा से बना सकते हैं कहने का मक्सद दी है कि हमन reaction is known as opinion reaction ठीक है ना secondary alcohol और की टौन का reaction करवाया हमने aluminum tertiary butoxide की presence में product में अगें हमने यहाँ पर जो है कि टौन बनाई और इस byproduct से अगें हमने यहाँ पर जो है secondary alcohol की formation कर ली तो इस reaction is known as opinion reaction यह opinion synthesis